रात आधी से ज़्यादा बीत चुकी थी। सारा शहर अंधेरे और सन्नाटे की आगोश में था। शहर का अनाथालय अंधेरे में डूबा हुआ था। वहाँ का चौकीदार भी नींद में ऊँघ रहा था। अनाथालय में एक साया धीरे धीरे बाहर के गेट की ओर बढ़ रहा था। गेट पर पहुंचकर वो साया गेट पर चढ़ गया और दूसरी तरफ़ कूद पड़ा। उसके कूदने की आवाज़ से चौकीदार हड़बड़ाकर उठा और चिल्लाया।
कौन है? कौन है?
उस साय ने कोई जवाब नहीं दिया और सड़क की तरफ़ दौड़ लगा दी। चौकीदार समझ गया कि अनाथालय का कोई लड़का भागने की कोशिश कर रहा है। वो ज़ोर ज़ोर से सीटी बजाने लगा। सीटी की आवाज़ से अनाथालय के दूसरे लोग भी जाग गए, मगर तब तक वो लड़का काफ़ी दूर निकल चुका था। उस भागने वाले लड़के का नाम सचिन था। उसकी उम्र बारह साल थी। भागते भागते वो रेलवे स्टेशन पहुँच गया। वहाँ दिल्ली जाने वाली ट्रेन रुकी हुई थी। लड़का उसी ट्रेन में चढ़ गया। ट्रेन में सब लोग सोए हुए थे। केवल एक अधेड़ उम्र का आदमी जगा हुआ था।
क्यों बे छोकरे, घर से भागा है क्या?
नहीं, घर से नहीं, अनाथालय से भागा हूँ।
क्यों? ऐसी क्या बात हो गई जो इतनी रात को भाग आया है, हैं?
क्योंकि क्योंकि वो अनाथालय नहीं, कसाई खाना था। वहाँ दिन भर हमसे जानवरों की तरह काम करवाया जाता था। छोटी छोटी गलतियों पर बेंत से पीटा जाता था। कभी कभी तो दिन दिन भर हमें खाना भी नहीं दिया जाता था और मार पड़ती थी सो अलग।
ओ, तो अब क्या सोचा है? कहाँ जाएगा? क्या करेगा?
जहाँ रास्ते ले जाएँ।
इस तरह सचिन और वो आदमी बातें करते रहे और ट्रेन अपनी मंजिल की ओर बढ़ती गई। सुबह ट्रेन दिल्ली पहुँच गई।
चल भाई, अपना स्टेशन तो आ गया, हम चलते हैं, हैं? तू अपना ख्याल रखना।
इतना कहकर वो आदमी वहाँ से चला गया, मगर सचिन स्टेशन पर ही रुक गया।
दिल्ली तो पहुँच गया, अब यहाँ क्या करूँ?
तभी उसकी नज़र कुछ और लड़कों पर पड़ी। उनकी उम्र भी सचिन जितनी ही थी। वो सब स्टेशन पर बिखरी प्लास्टिक की बोतलों को जमा कर रहे थे।
मैं भी इन बोतलों को जमा करके बेचूँगा।
उस दिन से सचिन स्टेशन पर ही रहने लगा। वो दिन भर खाली बोतलें जमा करता और शाम को उन्हें बेचकर वहीं स्टेशन पर ही सो जाता। एक रात स्टेशन लगभग खाली था। वहाँ इक्का दुक्का लोग ही थे। सचिन भी सोने की तैयारी कर रहा था। तभी उसे किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई दी। सचिन उठा और इधर उधर देखने लगा। कुछ दूरी पर उसे एक पाँच साल की लड़की बेंच पर बैठी रोती नज़र आई। सचिन उठकर उसके पास गया।
कौन हो तुम और तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं?
बच्ची कुछ न बोली, सिर्फ़ रोती रही। रात भर सचिन ने उस बच्ची के माँ बाप को ढूंढा। उसने स्टेशन पर एक एक आदमी से पूछा, मगर उसके हाथ कुछ न लगा। यहाँ तक कि सुबह होने को आई। अंत में सचिन उस स्टेशन मास्टर के पास गया और उन्हें सारी बात बताई।
अरे ऐसे बच्चे यहाँ कई बार मिले हैं। इन्हीं के माँ बाप इन्हें यहाँ छोड़ जाते हैं। कमबख्त बच्चे तो पैदा कर लेते हैं मगर पाल नहीं सकते तो यहाँ छोड़कर चले जाते हैं और हमारी मुसीबत बढ़ाते हैं। मैं पुलिस को फ़ोन कर देता हूँ, वही आकर इस बच्ची को अनाथालय में भर्ती करवा देगी।
अनाथालय का नाम सुनते ही सचिन भीतर तक काँप गया। उसे अपने अनाथालय के दिन याद आ गए।
अगर मैंने इस बच्ची को यहाँ छोड़ा तो ये लोग इसे अनाथालय में छोड़ आएँगे और वहाँ न जाने इस मासूम के साथ कैसा सलूक होगा। नहीं नहीं, मैं इस बच्ची को यहाँ नहीं छोड़ूँगा।
इतना सोचकर सचिन उस बच्ची को लेकर चुपके से वहाँ से निकल गया। सुबह के दस बज गए थे। सचिन चला जा रहा था। तभी बच्ची ने कहा, भूख लगी है। सचिन ने अपनी जेब टटोली। कुल बीस ही रुपए थे। बच्ची को लिए वो एक कुलचे वाले के पास गया और उस बच्ची को एक प्लेट कुलचा दिलवाया। बच्ची कुलचा खाते हुए सचिन से बोली, भैया, तुम भी खाओ, तुमको भी भूख लगी होगी ना? लो, मैं तुमको खिलाती हूँ। इतना कहकर बच्ची सचिन को खिलाने लगी। सचिन की आँखों में आँसू आ गए। इतने प्यार और अपनेपन से आज पहली बार किसी ने उसे बुलाया था। बच्ची के मुँह से अपने लिए भैया शब्द सुनकर उसके दिल को बहुत सुकून मिला था।
अब चाहे जो हो जाए, आज से ये मेरी बहन है। इसकी खुशी के लिए मैं हर काम करूँगा। खुद को मेहनत की भट्टी में झोंक दूँगा, मगर अपनी बहन को कोई दुख नहीं आने दूँगा।
खाने के बाद सचिन ने और अपनी बहन के सर छुपाने की जगह ढूँढने लगा। जल्दी ही उसे एक झुग्गी मिल गई। मकान मालिक दयालु था। उसने अगले महीने पैसे लेने की बात मान ली। सचिन अपनी बहन के साथ वहाँ रहने लगा।
रहने का इंतज़ाम तो हो गया। अब मुझे कोई काम ढूंढना होगा ताकि मैं अपनी बहन का दाखिला किसी अच्छे से स्कूल में करा पाऊँ। अपनी बहन को मैं खूब पढ़ाऊँगा।
इतना सोचकर काम की तलाश में निकल पड़ा। महज बारह साल का होने के कारण उसे कोई काम नहीं दे रहा था। दिन भर भटकने के बाद वो एक छोटे से होटल में गया। उस होटल का मालिक एक बूढ़ा आदमी था। उसका नाम टेकचंद था। टेकचंद के भी आगे पीछे कोई नहीं था। सचिन टेकचंद के पास गया और उससे काम मांगा।
अरे तू इतनी सी उम्र में काम क्यों करना चाहता है? मैं अपनी बहन को पढ़ाना चाहता हूँ। क्यों? तू खुद नहीं पढ़ना चाहता? चाहता तो हूँ, मगर पढ़ाई लिखाई इस भेजे में घुसती नहीं है। कोई काम दे दो ना सेठ।
सेठ को सचिन ईमानदार लगा। उसने उसे काम पर रख लिया। अब सचिन दिन भर काम करता और उसकी बहन सेठ के साथ खेलती थी। इस तरह महीना भर गुजर गया। जिस दिन सचिन को पहली पगार मिली, वो बहुत खुश हुआ।
सेठ जी, मुझे कल की छुट्टी चाहिए। मुझे अपनी बहन का एडमिशन करवाने जाना है।
उसे छुट्टी मिल गई। अगले दिन सचिन अपनी बहन के साथ होटल आया।
अरे, इसे तो स्कूल में होना चाहिए। इसे यहाँ क्यों लाया है? इसका दाखिला नहीं हुआ सेठ जी। क्यों? हमारे माँ बाप नहीं है ना। बिना माँ या पिता के साइन के इसका दाखिला नहीं हुआ। अरे, एक साइन नहीं हुआ तो क्या इसकी पढ़ाई रुक जाएगी? चल, मैं चलता हूँ स्कूल। मैं बनूँगा तुम्हारा गार्जियन। देखते हैं दाखिला कैसे नहीं मिलता।
फिर सेठ टेकचंद ने उनका गार्जियन बनकर सचिन की बहन का दाखिला करवाया। फॉर्म में सचिन ने अपनी बहन का नाम स्वाति लिखवाया। ये नाम सचिन ने ही उसे दिया था। वक्त का पहिया घूमता रहा। सचिन और स्वाति धीरे धीरे बड़े होने लगे। स्वाति पढ़ाई में काफ़ी होशियार थी। एक एक कर सफलता की सीढ़ी चढ़ते हुए उसने बारहवीं में पूरे ज़िले में टॉप किया। फिर अपनी काबिलियत के दम पर स्वाति का दाखिला शहर के मेडिकल कॉलेज में हो गया। सचिन की तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। सचिन सबसे कहता था,
मैं तो कुछ ना बन पाया, मगर अब मेरी ये बहन डॉक्टर ज़रूर बनेगी।
उधर टेकचंद की तबीयत खराब रहने लगी थी। वो अब होटल कम ही आता था। उसने अब सचिन को होटल का मैनेजर बना दिया था। उसे सचिन पर अपने बेटे की तरह भरोसा था। एक दिन
सचिन बेटा, मेरे आगे पीछे कोई नहीं है। मुझे हमेशा ये डर लगा रहता था कि मेरे मरने के बाद इस शरीर को आग कौन देगा। भगवान ने तुझे भेजकर वो कमी पूरी कर दी है बेटा। मेरा बेटा है तू। आज से मैं ये होटल और घर तेरे नाम करता हूँ। आज से इनका मालिक तू है बेटा। बस एक वादा करना, मैं जिधर भी मरूं, मेरी चिता को तू ही आग लगाना।
सचिन की आंख भर आई और गला भर आ गया। वो कुछ बोल नहीं सका। तकदीर भी कितनी अजीब होती है। जब नहीं था तो कोई नहीं था। अब मिले तो बहन और पिता दोनों मिल गए। इस घटना के कुछ दिनों के बाद टेकचंद का देहांत हो गया। टेकचंद का अंतिम संस्कार करने के बाद सचिन ने होटल का धंधा संभाला। उसने देखा कि छोटा होटल होने के कारण यहाँ ज्यादा लोग नहीं आते, इसलिए उसने बैंक से लोन लेकर पहले होटल को सजाया संवारा। उसने होटल की काया ही पलट दी। अब वो कोई छोटा मोटा होटल नहीं रहा, बल्कि शहर का जाना माना रेस्तरा बन गया। इसके बाद तो सचिन सफलता की सीढ़ियां चढ़ता गया और फिर कुछ ही सालों में उसने टेकचंद होटल एंड रेस्टोरेंट्स के नाम से शहर और आसपास कई सारे होटल्स की चेन खड़ी कर शहर का जाना माना रईस बन गया। किसने सोचा था कि अनाथालय से भागने वाला वो दो हाथ का छोकरा सारे शहर पर राज करेगा। उधर स्वाति की मेडिकल की पढ़ाई भी पूरी हो गई और उसने अपने पूरे बैच में टॉप किया था। उस दिन स्वाति को इनाम मिलना था। सारा हॉल लोगों से भरा हुआ था। कॉलेज के डीन ने स्वाति को सम्मानित किया। आज मुझे मिले इस इनाम की हकदार सिर्फ मैं नहीं, बल्कि मेरे भैया सचिन भी हैं। अगर उस दिन भैया मुझे स्टेशन से नहीं उठाते तो ना जाने आज मैं कहाँ होती। फिर स्वाति लोगों को अपनी सारी कहानी सुनाती है और अंत में कहती है, अगर भैया चाहते तो मुझे वहीं अनाथालय जाने के लिए छोड़ सकते थे, मगर नहीं, उन्होंने मेरा हाथ थामे रखा। सारी जिंदगी तकलीफों का सामना करते रहे, मगर मुझे किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने दी। भगवान हर जगह नहीं जा सकते, इसलिए उन्होंने मेरे सचिन भैया जैसे फरिश्तों को बनाया जो उनकी कमी को पूरा कर सके। बस इसके आगे मुझे और कुछ नहीं कहना है। सारा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। लोगों की भीड़ में बैठे सचिन का सर गर्व से और ऊंचा हो गया।
Thanks for watching.